हेलो दोस्तों जी, kaju katli तो हर कोई खाता है, kaju katli खाना हर किसी को पसंद है, लेकिन जिसके कोलेस्ट्रॉल होता है वो लोग बहुत उसको अवॉइड करते हैं। तो इसलिए उनके लिए आज हम बनाएँगे मूंगफली। मूंगफली की मूंगफली की मतलब मिठाई, वो kaju katli से भी अच्छी लगती है और कोलेस्ट्रॉल वालों के लिए तो बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों। तो उसके लिए मैंने क्या किया, मूंगफली को अच्छे से रोस्ट कर लिया है, मतलब पाँच से सात मिनट के लिए इसको रोस्ट करना है। भुन जाएगी जब इसका आसानी से छिलका उतर जाएगा और उस छिलके को आप लोगों ने आराम से उतार लेना है। ये देखिए मसल मसल के आराम से हो जाएगा, छिलका उतर जाएगा। इसको अच्छे से साफ़ करना है। उसके बाद क्या करना आप लोगों ने, मिक्सर जार में इसको डाल लेना और पाँच से सात मिनट के लिए इसके थोड़ा रुक रुक के इसको हम पीस लेंगे और ना मोटा ना ज़्यादा बारीक और मीडियम साइज़ को पीसेंगे। तो इसे मैं दो तीन बार ऐसे ही पीस लूँगी, जिस प्रकार मैं पीसी आपने इसी प्रकार पीसना है और एकदम लगातार नहीं पीसना है, नहीं तो इसका peanut बटर बन जाएगा। तो हमने बटर नहीं बनाना, हमने पाउडर रखना है। तो हमने बीच बीच में मैं इसको चेक करती रहती हूँ। और दोस्तों ये बनाना बहुत आसान है, आप कभी बना के खा सकते हो। और कोलेस्ट्रॉल वालों के लिए मैंने बताया बहुत फ़ायदेमंद है मूंगफली खाना। ये तो मेरा तो ये पीस के रेडी हो गया। तो अब मैं क्या करूँगी, एक कढ़ाई में रख डाल लूँगी चीनी, मिश्री, आप गुड़ कुछ भी डाल सकते हो, वो आप लोगों की मर्ज़ी है। उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल के एक चाशनी बना लेंगे, मतलब चाशनी तार वार की नहीं बनानी है, ऐसे ही चीनी को उबाल लेना और उसमें डाल देना आप लोगों ने ये मिश्रण जो हमने पीसा था अभी मूंगफली का, वो इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। और मिक्स करेंगे इसके मतलब बहुत देर तक और जल्दी जल्दी मिक्स करेंगे दोस्तों, नहीं तो इसमें गांठें बन जाएँगी। तो इसको फटाफट आप लोगों ने मिक्स करना है और इसमें एक भी गांठें ना रहें, इसलिए इसको जल्दी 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 आपने पाँच सात मिनट के लिए तो बहुत फास्ट इसको चलाना है और जिससे इसमें गांठें नहीं होंगी। ये देखिए इस प्रकार मैं कर रही हूँ, आपने इसी प्रकार करना है, दबा दबा के इसके सारे जितने भी लंग्स है इसमें सारे ही ठीक कर देने। ये देखिए बन के रेडी हो गया। अब क्या करेंगे, हम लेंगे बटर पेपर। बटर पेपर को अच्छे से बिछा लेंगे, उस पर सारा मिश्रण हम डाल देंगे। और उसके बाद क्या करेंगे, इसको जैसे हम आटा लगाते हैं उस प्रकार इसको हम इसकी मदद से, पेपर की मदद से इसको हम गूंदेंगे। ये देखिए इस प्रकार। अभी तो ये चिपक रहा है, जैसे जैसे हल्का ठंडा होएगा तो ये ठीक हो जाएगा। और दोस्तों मैंने इसमें घी तेल कुछ नहीं डाला है और वो आपकी मर्ज़ी है, आपने अगर डालना चाहो तो आप डाल सकते हो। मैंने तो बिना उसके ही बना दिया है और क्योंकि मूंगफली में बहुत ज़्यादा तेल होता है इसलिए मैंने इसी प्रकार बना लिया है ये। और इसके बाद एक पेपर और रख के इसको अच्छे से बेल लेंगे हम। इसको रोटी की तरह आप लोगों ने बेल लेना है, बहुत इजी तरीके से बेल जाएगा ये दोस्तों। आप मोटी पतली जितनी आप चाहे उस प्रकार से इसको बेलना। मैं तो थोड़ा मोटा सा ही बनाऊँगी और थोड़े बड़े बड़े पीसेस बनाऊँगी इसके, जो बंदा एक खा सके।
और ज़्यादा छोटे पीस नहीं बनाऊँगी। ये देखिए मैंने बेल लिया है, इसकी साइड से हम काट देंगे और उसके बाद इसके मन चाहे पीस आप काट लेना और इस प्रकार ये बन के रेडी हो जाती है मूंगफली वाली ये बर्फ़ी और खाने में बहुत टेस्टी और फ़ायदेमंद शरीर के लिए होती है। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। मेरी वीडियो कैसी लगी है तो लाइक ज़रूर करें। चैनल नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें। जिन लोगों को कुकिंग नहीं आती वो इस प्रकार ये डेजर्ट बनाना सीख जाएँगे।